हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Sachin education hub पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे MCQs चैप्टर नंबर 4, जो मैंने मतलब आपके रिगार्डिंग आप कह सकते हो कि अकाउंट्स में Company Accounts पार्टनरशिप ख़त्म कर दिया मैंने MCQs के बेस पे। अब Company Accounts को लेकर मैं आ रहा हूँ, तो इसके कुछ इंपॉर्टेंट MCQs साथ में मैं आपको समझाऊंगा भी क्या, अ, क्योंकि जो एक्सप्लेनेशन है वो बहुत ज़रूरी है साथ में, और इंपॉर्टेंट MCQs ये मैं आपको कराने वाला हूँ। इसके अलावा बहुत सारी अनदर लिंक्स टेस्ट के लिए आपको यहाँ पे वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, और नोट्स की लिंक जो टेलीग्राम चैनल के लिंक है वो भी मेरी वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। अब देखिए टेस्ट में 15 क्वेश्चंस होने वाले हैं, इक्वल मार्क्स हैं, 15 मिनट्स मिलेंगे और एक बार सबमिट करने के बाद आप उसे चेंज नहीं कर सकते। ठीक है जी, तो चलिए करते हैं स्टार्ट अपना काम। पहले नंबर पे क्वेश्चन आता है, a company can issue shares only at discount in case of. ऐसा कौन सा केस है जिसमें कंपनी जो है वो अपने शेयर्स को डिस्काउंट पे भी इशू कर सकती है? ऐसा आज में तो नहीं हो रहा, लेकिन ऐसा एक ओनली इकलौता केस भी है जिसमें कंपनी क्या कर रही है, इशू कर रही है। वो कौन सा केस है? वो क्या प्रेफरेंस शेयर्स हैं? नहीं जी, ऐसा कोई केस नहीं है। क्या वो बोनस शेयर के बेस पे होते हैं? बोनस शेयर कभी सुना है कि आपने बोनस वाले शेयर्स को आपने डिस्काउंट पे भेजा हो? नहीं, वो ऑलरेडी आपके बोनस होते हैं। स्वेट इक्विटी और राइट शेयर्स, देखो राइट शेयर्स होते हैं जो हम अपने पुराने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को सबसे पहले प्रेफर करते हैं कि आप लीजिए, आप खरीदिए, तो उसमें क्या उनको हम डिस्काउंट में दे देते हैं? नहीं, उनको हम पहले प्रेफरेंस देते हैं, ना कि डिस्काउंट। तो बचता हुआ जो मेन चीज़ है वो है स्वेट इक्विटी शेयर्स के केस में हम इसमें डिस्काउंट में शेयर्स को दे देते हैं। ऑथोराइज कैपिटल का मतलब क्या होता है? क्या वो minimum capital of the company होती है, मैक्सिमम होती है, इशूड होती है या कोई भी नहीं होती? देखिए इशू ही ऑथोराइज का पार्ट होता है, लेकिन इशू एक अलग कैपिटल है, वो ऑथोराइज नहीं है। अब बात आती है क्या ऑथोराइज मैक्सिमम है या क्या ऑथोराइज मिनिमम है। देखिए बात आती है जब ऑथोराइज्ड एक वर्ड, बड़ा वर्ड आता है कंपनी के अंदर, तो सबसे बड़ी कैपिटल ही ऑथोराइज यानी रजिस्टर्ड यानी नॉमिनल, ये तीनों एक ही नाम है, that is known as authorise यानी maximum capital of the company. ठीक है जी, चलिए अब जो शेयर फॉरफिटेड, शेयर फॉरफिटेड का मतलब आपके शेयर्स को जब्त कर लिया गया। अब जब जब्त कर लिया गया है तो उनका बैलेंस कहाँ पे जाएगा? उनका बैलेंस क्या रेवेन्यू रिजर्व में जाएगा, मतलब हमारी इनकम के बेस पे जाएगा, या फिर कैपिटल एक लंबे समय के लिए रिजर्व में रखा गया है कैपिटल। तो जब भी हम Share Capital का काम करते हैं तो सारा का सारा पैसा कंपनी का ज़्यादातर कैपिटल रिजर्व में रहता है, तो कैपिटल रिजर्व की नेचर में ज़्यादा काम किया जाता है। तो इसका भी जो बैलेंस होगा ना वो ज़्यादातर किस केस में जाएगा, कंपनी के अकॉर्डिंग कैपिटल रिजर्व में ही हम कैलकुलेशन करते हैं, अगर आपको याद हो जनरल एंट्रीज करते टाइम। डिस्काउंट अलाउड जो हम री इशू के टाइम पे फॉरफिटेड शेयर्स का करते हैं वो डेबिट किसके लिए होता है?
ध्यान से समझिए यहाँ पे क्या कहा गया है। मैंने री इशू के टाइम पे जो डिस्काउंट दिया है वो किसके डेबिट है? क्या वो discount on issue share account, मतलब जो मेरा इशू ऑफ शेयर अकाउंट है उसके मतलब उस उसके डिस्काउंट के अकाउंट में डेबिट है, या फिर फॉरफिटेड शेयर अकाउंट में, या फिर profit and loss. Profit and loss कभी सुना है Company Accounts में? वैसे सुना होगा, लेकिन क्या हम बनाते हैं? नहीं। तो ये तो आना ही नहीं है, आना है पहले दूसरे में। अब पहले दूसरे में क्या वो डिस्काउंट के लिए हो जाएगा? नहीं, वो होता है फॉरफिटेड शेयर्स ही, जिसमें हम क्या करते हैं, अपने डिस्काउंट को डेबिट में दिखाते हैं। अब company can not issue share, company जो है वो पहले ही मैंने बात कर दी है इस चीज़ की, किसमें इशू नहीं कर सकती, इन ओनली वन केस को वो छोड़ के, that is discount. Sweat equity shares को डिस्काउंट में इशू कर सकती है as not in other case, other किसी और केस में नहीं कर सकती। ठीक है जी, चलिए divide the capital into small parts, एक छोटे छोटे पार्ट्स में कैपिटल को डिवाइड करना वो क्या कहलाता है? क्या वो बॉन्ड कहलाता है, क्या वो रिजर्व कहलाता है, क्या वो शेयर कहलाता है, और क्या वो डिबेंचर कहलाता है? तो इन सिंपल वर्ड अगर हम बात करें तो जब छोटे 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 पार्ट्स में हम अपनी कैपिटल को बांट देते हैं ना, उसे हम कहते हैं that is known as share. क्योंकि आप Share Capital पढ़ रहे हो तो कैपिटल को डिवाइड करना ही क्या होता है, शेयर होता है। ठीक है जी, तो ये पॉइंट आपको समझना है, ये एक डेफिनेशन है शेयर की। जब एक छोटा सा portion of a capital can can be called by the company in case of wind up, wind up हो रही है कंपनी, ठीक है, अब उसमें कंपनी ने कुछ पैसा मंगवाना है, अब उस मंगवाने वाले पैसे को कंपनी खत्म हो रही है, तो कंपनी खत्म होने के लिए क्या वो सब्सक्राइब कर रही है इस चीज़ को? सब्सक्राइब क्या होता है? परचेज। क्या वो परचेज करवा रही है कैपिटल? जी नहीं। और क्या वो ऑथराइज्ड है कैपिटल? ये तो आपको ऑलरेडी क्लियर हो गया होगा। बचता है कॉल्ड अप, क्या वो मंगवा रही है तो ये कॉल्ड अप भी हो सकता है, क्या वो रिजर्व कैपिटल हो सकता है? तो अगर आपको कैपिटल रिजर्व और रिजर्व कैपिटल में डिफरेंस का पता है तो आप उसमें यही डिफरेंस आपकी बुक्स में पढ़ते हो कि वाइंड अप के टाइम पे जो कैपिटल के लिए हम कॉल्ड अप करवाते हैं उसे हम रिजर्व कैपिटल कह देते हैं, उसे हम कॉल्ड अप नहीं कहते। कॉल्ड अप हम शेयर होल्डर से कंपनी के चलाने के लिए करते हैं, ना कि वाइंड अप के टाइम पे। तो वाइंड अप के टाइम पे जो चीज़ है वो होती है रिजर्व कैपिटल। चलिए, अब टेबल एफ आप सबने नहीं पढ़ा होगा या पढ़ा होगा, आप कम, आप Company Accounts कर रहे हो तो वहाँ पे इतना तो पता ही है कि इंटरेस्ट चार्ज किया जाता है कॉल इन एरियर और कॉल इन एडवांस के ऊपर। अब उन कॉल इन एरियर और एडवांस के ऊपर जो इंटरेस्ट चार्ज किया जाता है उनकी परसेंटेज जी बताइए। उनकी दो ही परसेंटेज है, जो एडवांस के ऊपर है वो होती है ट्वेल्व परसेंट, जो एरियर के ऊपर होती है वो होती है टेन परसेंट। वो आपको एज इट इज़ याद रखना है, उसमें कोई सिक्का नहीं चलेगा आपका और ज़्यादा।
चलिए अब शेयर दस रुपये का है, आठ कॉल्ड अप करवा दिए हैं, छः रुपीज़ फॉरफिटेड कर दिए गए हैं। अगर हमने Share Capital अकाउंट को डेबिट करना है तो किस अमाउंट से करेंगे? बड़े ध्यान से करना है भाई, क्योंकि Share Capital की जो अमाउंट है वो वहीं पे, मतलब वहीं पे डेबिट होगी, उसी अमाउंट से डेबिट होगी जो हमने कॉल्ड करवाई है। और इनमें से कॉल्ड करवाई हुई अमाउंट क्या है? क्या वो दस रुपये हैं? दस रुपये एक शेयर की वैल्यू कही गई है जिसे हमने, जिसमें से हमने एट कॉल्ड अप करवाए हैं। मतलब कॉल्ड अप कितने करवाए हैं? एट, और सिक्स फॉरफिटेड हो गए। अगर फॉरफिटेड पूछा होता तो हम सिक्स कहते। अब कॉल्ड अप यानी उन्होंने Share Capital को डेबिट जब करना है यानी तो उसी अमाउंट से करना है जो कॉल्ड करवाई है, यानी एट रुपीज़। तो इनमें कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। चलिए, शेयर एप्लीकेशन अकाउंट क्या है? एक पर्सनल है, नॉमिनल है या रियल अकाउंट है? चलिए बताइए जरा, आपको सबको मेरे ख्याल से पता होना चाहिए। एप्लीकेशन, अपनी अपनी एप्लीकेशन दे रहे हैं तो अपनी अपनी एप्लीकेशन का मतलब क्या होता है? यहाँ पे पर्सनल है भाई, रियल का मतलब व्हाट, वो तो नहीं आएगा बीच में। अब नॉमिनल है, क्या खर्चे वगैरह इसमें देते जाते हैं? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। तो बचता हुआ अकाउंट कौन सा है? That is personal. चलिए बात आ गई कि at the time of forfeiture of share the share capital account. अब Share Capital अकाउंट फॉरफिटेड वाले शेयर्स के टाइम पे क्या होगा? वो डेबिट होगा, मैंने पहले बता दिया। <laughs> चलिए अब ये क्वेश्चन दोबारा से ही आया है, तो दोबारा से बस एक सेंस चेंज हुई है। जिन्होंने भी ये वीडियो को पूरा देखा है, समझा है, वो दो तीन क्वेश्चन पहले अगर आपको याद होगा तो सेम वही चीज़ आई है, और मैं बार-बार इस चीज़ को अब रिपीट नहीं करूँगा। चलते हैं आगे। चलिए अब बात आ गई हमारे पास राइट शेयर्स का मतलब क्या होता है। तो ये भी अगर आपने मेरी वीडियो को पूरा सुन लिया है तो मैंने सबसे पहले ही इस क्वेश्चन को छेड़ा था कि राइट शेयर्स और बोनस शेयर्स और स्वेट इक्विटी शेयर्स में डिफरेंस क्या है। तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे कौन सा आंसर आने वाला है, ध्यान से समझिएगा, जो मैंने ऑलरेडी पहले बताया है कि राइट शेयर का मतलब सबसे पहले अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर, पुराने शेयर होल्डर्स को पैसा मतलब शेयर्स सब्सक्राइब करवाने। चलिए फिर आ गया when shares are allotted the account will be credited. जब शेयर्स को अलॉट किया जाता है कौन सा अकाउंट इनमें से क्या हो जाता है, क्रेडिट हो जाता है। क्या वो शेयर एप्लीकेशन है? एप्लीकेशन इसमें आ सकता है। पहले मुझे ये बताना है कि क्या अलॉटमेंट के केस में एप्लीकेशन अकाउंट खुलेगा? खुलेगा ही नहीं, तो ये तो आंसर आने वाला नहीं। अब अलॉटमेंट या Share Capital में से आपका आंसर है और कौन सा अकाउंट आपका क्रेडिट होने वाला है। अब अलॉटमेंट अगर तो बात होती यहाँ पे Share Capital की, ध्यान से सुनना यहाँ पे। अब बात आ रही है शेयर्स अलॉट किए गए हैं, अलॉट का मतलब हमने उन्हें डाल दिया, अब हम क्या बना रहे हैं, अपनी Share Capital को बना रहे हैं, तो ज़्यादातर जो भी अलॉटमेंट करेंगे, मतलब जो भी अलॉटमेंट होती है वो कहाँ पे डालेंगे हम, अपनी that is known as share capital में। तो डाल रहा, डालना मतलब हम उन्हें क्रेडिट कर रहे हैं। किसे क्रेडिट कर रहे हैं, अलॉटमेंट को क्रेडिट कर रहे हैं अपनी Share Capital के लिए। अब Share Capital अकाउंट में जो चीज़ें जा रही हैं वो क्रेडिट हो गई, यानी आपकी एंट्री क्या बनती है, share allotment account debit to share capital. अगर आपने पढ़ा हो Company Accounts तो आपको याद आ जाएगा। चलिए अपनी बात अपना आ गया, minimum value of share application की कितनी होनी चाहिए। आप सबने मेरे ख्याल से Company Accounts किए हैं तो आप सबको मेरे ख्याल से इतना तो आइडिया होना चाहिए कितनी आपकी मिनिमम वैल्यू एप्लीकेशन में होनी ही ज़रूरी है। क्या वो टू रुपीज़? जी नहीं, ऐसा कहीं मेंशन नहीं है। क्या वो फिफ्टी, ट्वेंटी या फिर फाइव परसेंट होता है? जी हाँ, five percent of nominal value of shares उसमें होना बहुत ज़रूरी है। चलिए अब एक लास्ट क्वेश्चन है, इक्विटी शेयर होल्डर्स किन्हें कहा जाता है? बहुत पुराना प्लस वन मतलब इलेवेंथ क्लास में भी अगर आप पढ़ते हो Company Accounts तो वहाँ पे भी ये क्वेश्चन है कि इक्विटी शेयर होल्डर्स ही सबसे ज़्यादा कंपनी के ऑनर्स माने जाते हैं, यानी owners of the company are known as equity share holders, और इक्विटी शेयर होल्डर्स के पास ही सारे वोटिंग राइट्स, सारी चीज़ें होती हैं, जिसकी वजह से इक्विटी शेयर होल्डर्स को हम इस आंसर में क्या कहेंगे, ऑनर्स ऑफ द कंपनी. चलिए चलिए ये देखिए आप सबका यहाँ पे जो क्वेश्चंस हैं वो सारे यहाँ पे करेक्ट हो गए हैं, ठीक है जी। तो अब इसी तरीके से दोस्तों क्या करना है, आपका भी हो जाएगा सारा। तो अगर कोई प्रॉब्लम है, कहीं पे कोई चीज़ आपको समझनी है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। कोई भी आपको इशू होगा देख के हम रिप्लाई ज़रूर कर दिया जाएगा। और कोई नोट चाहिए, टेलीग्राम चैनल ओपन है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। आज की बस वीडियो में दोस्तों इतना ही है। वीडियो अच्छी लगी है, समझ आ गई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।